Good morning friends, welcome back to your channel MyCute Homegarden. तो फ्रेंड्स, आज जिस ब्यूटीफुल फ्लावरिंग प्लांट की केयर की हम बात करने जा रहे हैं, ये है हमारा verbena, और इसको हम verbena hybrida के नाम से भी जानते हैं क्योंकि इसमें एक नॉर्मल वैरायटी होती है और एक हाइब्रिड वैरायटी होती है। ये प्लांट एनुअल से लेकर पेरिनियल तक होता है, जो हाइब्रिड वाला होता है और एक देसी होता है। ये आप देख रहे हैं कि ये आप एनुअली भी चला सकते हैं, और मेरे पास दूसरा है जो पेरिनियल है और दो साल से मेरे पास है, काफ़ी टाइम तक उसमें पर्पल कलर के जो फ्लावरिंग वो करता है, वो भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, ये प्लांट आप देख सकते हैं कि बहुत ही हेल्थी प्लांट है और काफ़ी अच्छी जो है इसके अंदर फ्लावरिंग हो रखी है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसकी सनलाइट की। तो देखिए, इसको अच्छे ब्लूम के लिए फुल सनलाइट की नीड होती है। वैसे ये पार्शल शेड के अंदर भी सरवाइव कर सकता है, लेकिन अगर इसको कम सनलाइट मिलेगी तो ये जो फ्लावरिंग है वो कम कर देता है। उसके बाद मैं बात कर लेता हूँ फ्रेंड्स इसकी सोइल की। तो इसको जो है वो ड्राई सोइल पसंद है, लेकिन बहुत ज़्यादा ड्राई अप ना करे, और वाटर तो आप तभी आप दे जब इसकी सोइल जो है पूरी तरह से ड्राई अप हो जाए। ये dry resistant, drought resistant plant है। तो आप देख सकते हैं कि इसकी जो सोइल है, अभी देखिए पानी मैंने नहीं डाला है, तो सोगी तो बिल्कुल भी नहीं करना, और जब ड्राई अप हो जाए तभी आप इसके अंदर जो है पानी दीजिए, तो ये फ्लावरिंग जो है वो बहुत अच्छी करता है। ओवर वाटरिंग इसको बिल्कुल भी ना करें और ऐसी मिट्टी का यूज़ ना करें, वेल ड्रेन सोइल का आप यूज़ करें। अगर इसकी रूट में पानी रुक जाता है तो जो रूट है वो रोट होने का खतरा हमेशा बना रहता है इसके अंदर। तो फ्रेंड्स, अगर हम इसके टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी की बात करें तो मेनली ये विंटर फ्लावरिंग प्लांट है और विंटर में बहुत अच्छी ब्लूम करता है। लेकिन अगर आपको इसे एनुअली सेव करना है तो जब मई और जून की गर्मी है उसके अंदर आपको इसे बचाना होता है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा हॉट समर को बर्दाश्त नहीं कर सकता है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये बहुत ज़्यादा हॉट समर को बर्दाश्त नहीं कर सकता है, तो अगर आपको इसे बचा के रखना है तो आपको इसे जो है मई और जून की गर्मी से बचा के रखना पड़ेगा। अगर हम बात करें फर्टिलाइज़र की, तो ये बहुत ज़्यादा हैवी फीडर प्लांट नहीं है, तो इसको जो है वो स्लो रिलीजिंग फर्टिलाइज़र की ज़रूरत होती है। तो स्लो रिलीजिंग फर्टिलाइज़र में आप मस्टर्ड केक फर्टिलाइज़र डाल सकते हैं या फिर बोन मील का आप यूज़ कर सकते हैं, तो ये आपके गार्डन में बहुत अच्छी फ्लावरिंग करेगा। और उसको एज ए हैज की तरह भी यूज़ किया जाता है, क्योंकि जो इसकी हाइट होती है वो बहुत ज़्यादा नहीं होती है। आप देख सकते हैं कि इसकी हाइट कुछ भी नहीं है, बहुत कम हाइट होती है इसकी।
लेकिन जो देसी वाला होता है उसकी हाइट अच्छी खासी होती है, वो भी मैं आपको दिखाने वाला हूँ। और ये देखिए कितना सुंदर लग रहा है, क्योंकि अभी ओस अभी पड़ी हुई है इसके ऊपर। बात करें इसके प्रोपेगेशन की तो इसको सीड्स और कटिंग से दोनों से ही बहुत ही इजीली प्रोपोगेट किया जा सकता है। कटिंग से इसको ग्रो करना काफ़ी आसान होता है। आप कोई भी छोटी से छोटी स्टेम भी अगर आप इसकी लगा देते हैं तो ये बहुत इजीली जो है वो ग्रो हो जाता है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ कि ये जो है एक स्टेम टूट गया था तो वो मैंने कटिंग लगा दी थी और ये कटिंग पूरी तरह से आप देख सकते हैं कि सक्सेसफुल हो चुकी है और इसके ऊपर जो है वो फ्लावरिंग बनना भी शुरू हो चुका है। तो स्टेम से इसको ग्रो करना बहुत ही इजी है, बहुत आसानी से आप इसको स्टेम से जो है वो ग्रो कर सकते हैं। बात करें सीड से इसको प्रोपेगेट करने की, सीड से प्रोपोगेट करने से पहले मैं आपको कुछ इसकी वैरायटी के बारे में बताना चाहता हूँ। तो कुछ वैरायटी है इसकी, जैसे लेनाई रॉयल पर्पल आइस, ये पर्पल कलर का फ्लावर होता है। उसके बाद टेक्सास रोज, ये रेडिश पिंक कलर का फ्लावर होता है। उसके बाद ब्लू प्रिंसेस है, ये डीप ब्लू कलर का होता है। उसके बाद सुपरबिना होता है, ये लेवेंडर कलर का। तो ये कुछ वैरायटी होती हैं जो आपको डिफरेंट कलर में देखने को मिल सकती हैं इसके अंदर। तो फ्रेंड्स, ये मेरा देसी वाला verbena और मैं आपको दिखा देता हूँ कि देखिए कितना हेल्थी प्लांट है ये, और इसके अंदर फ्लावरिंग आप देख सकते हैं, पूरे प्लांट के ऊपर आपको फ्लावरिंग ही फ्लावरिंग जो नज़र आएगी। और इसको मैंने कटिंग से ग्रो किया है और ये दो साल से जो प्लांट है वो मेरे पास है, मतलब ये पेरिनियल प्लांट है अगर आप इसको केयर करके रखते हो तो। तो आप देख लीजिए इसकी फ्लावरिंग को और इसकी। तो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि कटिंग से इजीली ग्रो हो जाता है, तो देखिए ये कटिंग से मैंने तैयार कर रखे हैं। वैसे तो सारे ही प्लांट मैंने कटिंग से तैयार कर रहे हैं। देखिए रूटिंग भी इसके अंदर जो है अच्छी हो गई है। इसका वीडियो भी मैंने जो है वो डाला था कि कटिंग से आप इसको कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं। ये देखिए ये भी कटिंग थे, तो जहां भी मैंने जब इसको प्रोन किया था तो सारी कटिंग इसकी इसके अंदर ही लगा दी थी। तो फ्रेंड्स मैं बात कर लेता हूँ सीड से आप इसको कैसे ग्रो कर सकते हैं। तो इसको सीड से ग्रो करने के लिए जो इसके सीड्स हैं उसे आप मार्केट से परचेज कीजिए। उन सीड्स को हल्के गुनगुने पानी के अंदर आपको 24 आवर तक जो है वो भिगो के रखना है ताकि वो पानी को सॉक कर ले। उसके बाद आपको कोकोपीट का यूज़ करना है, वर्मी कंपोस्ट का यूज़ करना है, उन दोनों का जो मिक्सअप है वो आपको लेना है और इसके जो भी सीड्स हैं उसको जो है उस मिक्सचर के ऊपर जो है स्प्रिंकल टाइप का कर देना है। उसके बाद आपको उसे कवर कर देना है उस पीट मॉस से।
जो भी आप कोकोपीट वगैरह जो सॉल्यूशन हमने लिया है उसको हम इससे पूरी तरह से कवर कर देंगे। उसके बाद जो भी आपने पोट लिया है आप उसको न्यूज़पेपर से या किसी भी पॉलीथीन बैग से आपको उसे कवर कर देना है और कवर करने के बाद जो है कुछ उसके ऊपर होल आपको बना देने हैं ताकि एयर का जो सर्कुलेशन है वो बहुत अच्छी तरीके से रहे। एक बात मैं आपको बता देता हूँ कि इसके सीड्स को जर्मिनेट होने के लिए कंप्लीट डार्कनेस की ज़रूरत होती है, तो इसको आपको डार्क में रखना है ताकि ये इजीली जो है वो जर्मिनेट हो पाए। और जब ये जर्मिनेट हो जाएंगे तो कम से कम ऑन एन एवरेज 25 से 30 दिन के बाद आपको जो है इसे दूसरे गमले में जो है वो ट्रांसप्लांट कर देना है। उसके बाद आपको ये जो है अच्छे तरीके से आपके ग्रो होने लगेगा। लेकिन कुछ कलर की अगर हम बात करें तो आपको जो है इसमें कुछ कलर भी देखने को मिल, मिल जाते हैं, जैसे वाइट है, red है, पर्पल है, पिंक है, पीच है। इस ये कलर जो है आपको इसमें देखने के लिए मिल जाएंगे। तो ये जो मेरे पास है ये red कलर का है, आपको नज़र आ रहा होगा और बहुत ही ब्यूटीफुल प्लांट है, हेल्थी प्लांट है। मैं आपको पूरा प्लांट जो है वो दिखा देता हूँ, आ, ये देख लीजिए। तो फ्रेंड्स, उम्मीद करूंगा कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए और मेरे channel MyCute Homegarden को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। Thanks for watching my video. We will meet in next video.